उधारन 11, कितने प्रतीशत वार्षिक चक्रुद्धी ब्याच की दर से 1000 रुपे का मिश्रधन देड़ वर्ष में 1331 रुपे हो जाएगा, यदि ब्याच की गर्णा अर्धवार्षिक की जाए उधारन 11, हल, इस प्रश्ण में हमें मूलधन के रूप में जो राशी दी गई है, वह है 1000 रुपे इसके पश्चात समय है, डेड़ वर्ष, परंतु यह भी कहा गया है कि ब्याच की गर्णा अर्धवार्षिक है इसका मतलब, यदि हम इसे अर्धवार्षिक में बदले, तो डेड़ वर्ष के लिए हमें मिलेगा तीन अर्धवार्षिक दर हमें ग्याद करनी है, क्योंकि प्रश्ण में पूछा गया है कि कितने प्रतिशत वार्षिक चक्रुद्धी ब्याच की दर से तो दर बराबर ग्याद करना है और इसके बाद हमारे पास यहाँ पर मिश्रधन की भी जो माने वदिया गया है और मिश्रधन है हमारे पास 1331 रुपए दर ग्याद करने के लिए हम मिश्रधन के ही सूत्र का प्रयोग करेंगे हम जानते हैं कि मिश्रधन A बराबर होता है मूलधन P, एक धन, आरबटे 100 और पूरे की घात N जो की समय है चलिए इसमें मान रख लेते हैं मिश्रधन हमारे पास है 1331 रुपए मूलधन है 1000 एक धन, आर का मान हमें ग्याद करना है इसलिए अभी से हम आर से ही व्यक्त करेंगे 100 और N जोकि अर्धवार्शी गढ़ना है तो N का मान हमने निकाल कर रखा हुआ है 3 चलिए आगे हल करते हैं हमें जो समीकरन प्राप्त हुआ था वह है मिश्रधन 1331 रुपए बराबर मूलधन 1000 एक धन, आर बटे 100 और पूरे की घाद 3 यहां से हमें आर का मान ग्याद करना है तो इसे हल करने के लिए पक्षानतर कर लेते हैं 1331 बटे पक्षानतर से यह हो जाएगा 1000 और यहां हमें मिलेगा एक धन, आर बटे 100 पूरे की घाद 3 उसके बाद यहां पर देखिए हमें निकालना है आर का मान निकालने के लिए पहले इन दोनों को, दोनों पक्षों को इस रूप में रखना होगा कि इसकी घात रूप जो होगी वो समान हो जाए तो घात कितनी है यहां पर? तीन हमें बाए पक्ष को भी इस प्रकार लिखना होगा कि यह घात तीन के रूप में दिखाई दे इसके लिए हर में हम देखते हैं कि एक हजार दिया हुआ है 1000 याने की इसे 10 की घाट 3 के रूप में लिख सकते हैं इसी प्रकार 1331 के लिए भी देखना होगा कि यहां किसका घ्षन है तो हम देख सकते हैं कि यहां 11 गुणित 11 गुणित 11 से प्राप्त होगा और हर जो है उसे लिखा जा सकता है 10 गुणित 10 गुणित 10 एक ठन 6 बटे 100 पूरे की घात 3 यह हमारा दाया पक्ष है अब इसे किस रूप में लिखा जा सकता है 11 बटे 10 पूरे की घात 3 और इस पक्ष में होगा एक दन 6 बटे 100 पूरे की घात 3 अब चुक् largo दोनों पक्षों के घाते समान है तो उनका आधार भी समान होगा याने कि दोनों पक्षों में घात समान होने पर आधार बराबर होगा इसलिए हम कह सकते हैं कि 11 बटे 10 जो है वो बराबर है एक धन आर बटे 100 के चलिए आगे देखते हैं तो हमने देखा कि दोनों पक्षों की घात समान है इसलिए उसका आधार समान होगा और इससे हमें प्राप्त हुआ था 11 बटे 10 बराबर एक धन आर बटे 100 चलिए इसे आगे और हल करते हैं 11 बटे 10 रिन 1 बराबर 8 बटे 100 यहां से हमें मिलेगा 11 रिन 10 बटे 10 बराबर 8 बटे 100 याने की यह हो गया 1 बटे 10 बराबर 8 बटे 100 तो आर का मान निकालने के लिए हम इसे आगे और हल करें तो हमें मिलेगा आर बराबर सौ बटे दस याने की आर का मान हो गया दस प्रतिशत यह हमारी गड़ना जो है वो अर्धवार्शिक है अब चूंकि ब्याज की गड़ना अर्धवार्शिक की गई की गई है तो जब अर्धवार्शिक में हमारे पास दर कितनी आई है 10 प्रतिशत तो जब इसे हम वार्शिक करेंगे तो क्या होगा वह इसका दुगुना अतह आर जो होगा वार्शिक रूप में हम लेंगे तो आर बराबर होगा 10 गुणी 2 बराबर 20 प्रतिशत वार्शिक और इस प्रकार हमें आर का मान प्राप्त हो गया और प्रश्न हल हुआ